तो हमेशा कार में कौन-कौन से डोकिमेंट्स रखने चाहिए इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तो सबसे पहले आपके पास आपकी जो कार है उसकी आर्सी जो है वो जलूर होनी चाहिए अब देखी वैसे आप इनको परिवहन जो एप है आप उसमें भी इसको रख सकते हैं बट सम्टाइम हो ऐसा होता है कि हम उसको एकसेस नहीं कर पाते हैं फिर हमारे पास एकसेस नहीं होता उसका एप का तो हम अगर आपके पास परिवान में पढ़े भी है तो भी आपको अपने साथ एक हाड कॉपी ज़ो है जरूर करनी चाहिए ठीक है अब उसमें जरूर नहीं है कि आप उसको औरिजिनली करें आप उसको फोटो कॉपी करवा के भी ज़ो है कर सकते हैं उसमें आपको कार की PUC, इंशॉरेंस और कार की RC जरूर करनी और अपने साथ आपको अपना driving license जरूर करना जो की valid होना चाहिए आपको हर एक document जो है valid होना चाहिए और जब आप PUC बनवा है तो कोशिच करें एक साल की बनवाले अगर आप 6 महीने के बनवा रहे हैं तो उसको टाइम पे रीन्यू जरू करवा ले क्योंकि कई बार लोग कम टाइम की PUC लेके उसको जो है रीन्यू करवाना भूल जाते है तो दन्याबाद वाई वीडियो देखने के लिए